हेलो फ्रेंड हेलो फ्रेंड नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल बकलोल डॉग्स में। आज हम बात करेंगे फेक हिंदुत्व के ऊपर, फेक हिंदुओं के ऊपर बात करेंगे, जो दावा तो करते हैं हिंदू होने का, लेकिन वो मानसिक तौर पर दिवालियापन से गुजर रहे हैं। तो उसी की बात करेंगे। जो आज हम अपने आप को हिंदू मान रहे हैं तो हम वास्तव में हिंदू नहीं हैं। अगर हम हिंदू होते तो हमारे धर्म के विरुद्ध कोई कुछ बोल भी नहीं सकता था, समझे? तो उसी के बारे में बात करेंगे कि आजकल हिंदुओं का हिंदुत्व तब जागता है जब किसी प्रकार की मूवी आती है, जैसे कश्मीर फाइल्स आई, फिर kerala story आई, तो लोगों का, हिंदुओं का हिंदुत्व इसी समय जागता है और, और हिंदुत्व की बात करते हैं कि धर्म की बात करते हैं। जब ऐसी घटनाएं हो रही थी तब इनका हिंदुत्व कहाँ गया था, हमें ये पूछना है। जब समस्या ये नहीं है कि ये घटनाएं हुई हैं, समस्या ये है कि आप और हमारे जैसे लोगों के होते हुए ये घटनाएं हो रही है, तो ये बहुत बड़ा आश्चर्य का विषय है। तो हम किसी के ऊपर ब्लेम करने नहीं आए हैं, हम सिर्फ अपने लोगों को अपना दायित्व याद दिलाने आए हैं, अपना कर्तव्य याद दिलाने आए हैं। क्योंकि जो सो कॉल्ड एलिट मानसिकता वाले, सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग, जो अपनी संस्कृति को खुले विचारों के लोग, सबको समान अधिकार देने वाले लोग, जब अपने बच्चे को दुनिया की हर एक खुशी देते हैं, हर एक चीज़ों से उसको देते हैं, जो जितनी भी महंगी से महंगी चीज़ें उसको प्रदान कर देते हैं उसकी खुशी के लिए, लेकिन सिर्फ जो उसको जान बचाने के लिए सबसे ज़्यादा कीमती था वो देना भूल जाते हैं। एक उसको अपनी संस्कृति बताने का भूल जाते हैं, संस्कृति के बारे में बताने का प्रयास करना भूल जाते हैं, और संस्कारों की कमी के कारण कुछ ऐसी घटनाएं होती है जो फिर हिंदुओं के लिए किसी दूस-, दूसरे को आना पड़ता है जो ऐसी मूवी बनाता है। मतलब हिंदुओं के बा-, लिए हिंदू चाहते हैं कि कोई और आवाज़ उठाए, तब ये पीछे से खड़े होकर हो हल्ला करेंगे, चार दिन तक हल्ला गुल्ला करेंगे, फिर पांचवें दिन शांत होकर सो जाएंगे। कभी ये बात नहीं करेंगे कि ये सब घटनाएं हमारे रहते हुए कैसे हो रही है, क्योंकि ऐसा तो नहीं कि दूसरे ग्रह से आके यहाँ क्राइम हो रहा है, हमारे ही देश में हो रहा है, हमारे किसी राज्यों में हो रहा है, हाँ? हमारे कुछ लोग उसमें इन्वॉल्व भी होंगे। ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम लोग इन्वॉल्व है, आईएसआई के लोग इन्वॉल्व, ऐसा नहीं है। ये आपका धूर्तता है जो ऐसा अगर मान रहे हो तो। जब तक हम कमज़ोर तब तक है जब तक हमारी जान के ऊपर नहीं आती है, हम भागना चाहते हैं तब तक, लेकिन जब जान के ऊपर आएगी तो हम लड़ने पे मजबूर हो जाएंगे। तो हिंदू हमेशा प्रथम प्रेफरेंस भागने को देता है, बस अपने आप को भगा ले, कहीं जाके सेफ हो जाए, कहीं छुप के अच्छे से जीवन या व्यतीत कर लूँगा। लेकिन कहाँ तक भागोगे, कहाँ तक भागोगे? कभी ना कभी तो कहीं ना कहीं तो रुकना पड़ेगा ना। तो जो जिनके डीएनए में मतलब ना इतने सालों में डीएनए में चेंजेस आ गए हैं, जिनके जो अपने आप को हिंदुत्ववादी बोलते तो हैं लेकिन है नहीं वो वास्तव में हिंदू। अगर मैं आपके लिए आवाज़ उठा रहा हूं तो मेरा भी कुछ उसमें स्वार्थ जुड़ा होगा, मेरा भी कुछ फ़ायदा जुड़ा होगा।
होगा ना? तो फिर आप उसको दूसरे नज़रिए से देखकर कैसे आंक सकते हो उसको? हालांकि वो आपके लिए आवाज़ उठा रहा है, लेकिन जब तक आप उसको मौका दोगे नहीं, आप ऐसे घटनाएं होने ही क्यों दे रहे हो कि कोई हमारे लिए कल जाके आवाज़ उठाए। ये सबसे बड़े आश्चर्य का विषय है कि जहाँ हिंदू बहुत संख्यक है, उसी देश में उनकी बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। जो मुस्लिम मुल्कों में क्या हाल होता होगा वो सोचिए, जो दूसरे अलग कंट्रीज़ हैं, जो मुस्लिम कंट्रीज़ है, तो वहाँ क्या हाल होता होगा सोचिए। तो ये सबसे बड़ा आश्चर्य का विषय यह है कि हिंदुओं के बहुत संख्यक होने के बाद भी उनकी बच्चियाँ सेफ नहीं है। ये आश्चर्य का विषय है। आपको ये प्रश्न खुद से पूछना चाहिए कि हमारे इसमें क्या कमी है जो लोग हमारे घर में अटैक कर पा रहे हैं। सबसे बड़ा विषय हो, ये होना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये होना चाहिए कि अगला इंसान हमारे लिए ऐसा सोचे तब उसके सोच में ही उसकी हौसला वहीं टूट जाए। एक तो ये होना चाहिए, या तो आप अपने बच्चों को ऐसे सशक्त करो कि ऐसे चूतिया लोगों के बातों में, ये जो अभी इक्वल वाला चल रहा है ना, खुले विचारों वाला, अभी जो खुले विचारों वाला चल रहा है, लोगों को एक एलिट मानसिकता, लव मैरिज, ये सब चीज़ को जो प्रमोट कर रहे हैं लोग, वेस्टर्न कल्चर की जाते जा तरफ जाते हुए पढ़ा लिखा बताने का प्रयास कर रहे हैं अपने आप को, तो कहीं ना कहीं ये अपने बच्चियों को भी उस घटनाओं की ओर ढकेल रहे हैं, एक एक्सेप्टेंस के तहत उसको ढकेल रहे हैं। हम लोग हिंदुओं के बहुसंख्यक होने के बावजूद ऐसी घटना आपके आसपास में हो जा रही है, तो ये सबसे बड़ा आश्चर्य का विषय है। कैसे हो सकती है हमारे रहते हुए हमारी घटनाएं, हमारे पड़ोस में ऐसी घटनाएं कैसे हो सकती है? हमारा कोई उसमें दायित्व नहीं बनता, हमारा कोई वो नहीं बनता हक कि हमारे बाजू में जो हो रहा है उसके लिए हम पहले ही आवाज़ उठा दें कि हम दूसरे का वेट करते हैं, हमारे साथ तो नहीं हुआ ना गलत, पहले हमारे साथ होगा तब उसके लिए आवाज़ उठाएंगे, और फिर आखिरी में एक एक चीज़ से बोलकर हम अपना हाथ पल्ला झाड़ देंगे। क्यों? अरे ये सब तो राजनीति है। यही करता है एक एक नॉर्मल भारतीय इंसान, एक हिंदू यही करता है। अरे ये सब राजनीति है बोल के अपने आप को पल्ले से हटाने का काम करता है। अरे हम तो ऐसे नहीं है, यही करता है। तो यही चीज़ अंदर अंदर से इस एक्सेप्टेंस को ना भगाना पड़ेगा, अपने अपने कर्तव्यों को पहचानना पड़ेगा, अपने आप को उस चीज़ में ब्लेम करना पड़ेगा। अगर हमारे पड़ोस में कुछ हो रहा है तो ऐसे कैसे कोई कर सकता है? हम क्राइम को नहीं बोल रहे, ये क्राइम नहीं है, जो केरला स्टोरी है ये क्राइम नहीं है। मर्डर वर्डर आसपास में किसी से द्वेष से आपकी लड़ाई झगड़ा है तो वो क्राइम हो सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, वो कोई बता नहीं सकता कि क्राइम कब होगा, लेकिन ये सोची समझी साजिश तो नहीं होगी। अगर सब अपना कर्तव्य से समझेंगे कि आज उसके साथ हुआ तो कल मेरे साथ भी हो सकता है, मेरी बच्ची के साथ भी हो सकता है, तो ये चीज़ आपको अपने घर से स्टार्ट करना पड़ेगा, अपने बच्चों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, समझे? पहले तो ऐसी घटनाएं नहीं हो रही थी, आज जो आप एकदम पढ़े लिखे समाज है, एकदम अपने आप को, मैं क्या आजकल एकदम साइंस को मानता हूँ, मेरे को मैं साइंस के बियॉन्ड मेरे लिए कुछ नहीं है, साइंस के अलावा दुनिया में कुछ नहीं है। ऐसे लोग जो मानते हैं भगवान के ऊपर प्रश्न उठाते हैं, जो क्वेश्चन करते हैं, वैसे ही लोग कटते भी हैं, याद रखना।
समझे? आज हल्ला करेंगे और आज हिंदू इस मूवी को देखकर खूब हल्ला करेगा और चार दिन के बाद ये सब भूल जाएगा और अपने रोज़मर्रा के जीवन में चला जाएगा। फिर कोई ऐसी घटनाएं होगी, फिर उन लोगों का हिंदुत्व जागेगा, फिर कुछ हल्ला करेंगे, फिर वही मुद्दा हो जाएगा। और खुद को प्रश्न पूछने की ज़रूरत है, क्या हमारा को, क्या इसमें हम क्या कर सकते हैं और ऐसी क्या वो होनी चाहिए जो हमारे देश में ऐसी घटनाएं ना हो, इसके विषय में प्रश्न होना चाहिए। और जो ये सो कॉल्ड खुले विचारों वाले, जो अपने आप को बहुत ज़्यादा एजुकेटेड मानते हैं, जो खुले विचारों वाले हैं, जो लव मैरिज को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं ना, मेरा अब्दुल तो ऐसा नहीं है, फिर फिर निकलता है उनका अब्दुल कैसा था। और ये घर वाले की जवाबदारी ज़्यादा बनती है कि आपके बच्चे क्या कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए। आपने उसको इतना बड़ा किया है, पाला पोसा सब कुछ किया, लेकिन उसको ऐसा सोचने समझने की शक्ति नहीं दी कि मेरे बाप का मान सम्मान है, मेरे परिवार का सम्मान है, अगर मेरे ऐसा करने के बावजूद अगर मेरे परिवार के साथ क्या होगा, आपने कभी ऐसा नहीं सोचा होगा। तो ये सब चीज़ें क्यों नहीं सोच रही है हिंदू बच्चियाँ? क्या कमी है जो वो इस प्रकार की घटना इस प्रकार के लिए अपने माँ बाप के प्रति सोच नहीं रही है और दूसरे के प्रति इतनी मोहब्बत हो गई कि वो कटने के लिए भी तैयार है। और हम अपना ही उदाहरण बताएंगे, हम अपना ही उदाहरण बताएंगे तो आपकी आप बोलोगे कि नहीं ये तो वीडियो में बताने के लिए बोल रहा है इस प्रकार की बात। हम हमारी भी गर्लफ्रेंड मुस्लिम थी, मोमेडियन थी, लेकिन जब शादी की बात आई तो वो अपने माँ बाप के लिए सोचने लगी। बताइए अब इसमें हम क्या बोलेंगे? ये घटनाएं सिर्फ केरल में नहीं हुई है, ये ये सिर्फ इस मूवी का नाम है केरल स्टोरी, लेकिन ऐसी घटनाएं पूरे भारत में हो रही है। ये हम एकदम दावे के साथ बोल सकते हैं, एकदम ये घटनाएं पूरे भारत में हो रही है। आज लोगों का नज़र नहीं जा गया, इस कारण ये सब घटनाएं नहीं आई सामने। और आज केरल के ऊपर आज हिंदू लोगों का हिंदुत्व जाग गया, हिंदुओं का। तब कहाँ सोए थे जब इतनी बच्चियों को ले जाया जा रहा था, जब अपहरण कर, कर दिया जा रहा था, तब तुम्हारा कोई दायित्व नहीं बनता था? बिना हिंदुओं के सहयोग के, बिना किसी के सहयोग के इतनी बच्चियां यहाँ से बाहर दूसरे कंट्री जा ही नहीं सकती, हम मान ही नहीं सकते। जब तक ऐसे करप्ट लोग हैं, अपने स्वार्थ को पहले रखने वाले लोग आगे है खड़े हैं और हर चीज़ को राजनीति के ऊपर डालने वाले लोग अपने कर्तव्यों से पल्ला झाड़ना चाहते हैं, ऐसे हाथ झटका कर हम क्या कर सकते हैं, हम तो छोटे लोग हैं, ये सब राजनीतिकरण है, तब तक ऐसी घटनाएं होती रहेगी। सबको अपने कर्तव्यों का पालन करना पड़ेगा, जितना अपने बल पे हो सकता है आप उतना तो कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी घटनाएं दिख रही है तो आप उसके घर पे आप बता तो सकते हैं, आप उसको इत्तला तो कर सकते हैं, कुछ तो ऐसा चीज़ कर सकते हैं जो आपको आपकी बच्ची सेफ़ है। आप ऐसी घटनाएँ को रोकने के लिए सबसे पहले अपने घर को सशक्त करिए, अपने घर में, अपना घर अंबुजा सीमेंट से बनाएँ, अर्थात संस्कारों से बनाएँ, तब ऐसी घटनाएँ नहीं होगी। घर जिसके लिए बना रहे हो, जब घर के अंदर ही कोई नहीं रहेगा तो मतलब नहीं है ना अंबुजा सीमेंट से बना के। तो अपने संस्कार ऐसे बनाए कि आपके घर के लोग ऐसे कभी सूटकेस में, कभी फ्रिज में ना मिले और कभी ना सीरिया जा पाए, ना कभी कहीं जा पाए, जो ये ना बोल पाए कि मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है। समझ रहे हो? तो सबको अपने कर्तव्यों से समझना पड़ेगा। जितना दायित्व एक, और जो बोलते हैं ना राजनीति है, ये सब राजनीति है, राजनीति हम और आपसे मिलकर बनी है राजनीति। राजनीति कोई राजनेता अकेले आके नहीं कर लेता। हमने इतने इसको पावर दिए कि वो राजनीति हमारे दिमाग से खेल सके, हमारे भावनाओं से खेल सके। अगर हम ही ऐसे सशक्त हो जाएँगे तो हमारी भावनाओं और हमारे विचारों के साथ कोई नहीं खेल सकता, हमारे संस्कारों के साथ कोई नहीं खेल सकता, हमारे संस्कृति के साथ कोई नहीं खेल सकता। लेकिन खुद को ब्लेम ना करके अपन राजनेता के ऊपर ब्लेम कर देते हैं और सब चीज़ को ऐसा एक्सेप्टेंस में मान लिया, ये तो चीज़ तो होते रहता है, ये चीज़ तो होते रहता है। अरे क्यों होता है ये विषय है, क्यों होता है ये विषय है। ये चीज़ तो होते रहती है तो आम घटना है। घटना को आम मान लेने से, आंख बंद कर लेने से सारी बुराइयां खत्म नहीं हो जाएगी। हम्म? अगर कहीं कुछ गलत हो रहा है तो आंख बंद कर लेने से गलत घटनाएं बंद नहीं हो जाएगी। तो ये चुतियापे से बाहर आना पड़ेगा और कोई मूवी बने तो हल्ला गुल्ला करके हिंदुत्व की बात करनी पड़ेगी। तो ये दोगलापन सबसे पहले बंद करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं दूसरे ग्रह से लड़कियां उठा के नहीं ले गई गई, हमारे ही देश से, हमारे ही आस पड़ोस से लड़कियां गई है, तो हमारे रहते हुए कैसी कैसी कोई घटनाएं हो सकती है। सबसे बड़ा विषय ये है और संस्कारों का विषय है। आप अपने बीज तो बो रहे हैं लेकिन उसमें खाद नहीं डाल पा रहे, ना उर्वरक डाल पा रहे, ना कुछ नहीं डाल पा रहे, तो पेड़ कहाँ से उगेगा? अच्छा फल थोड़ी देगा वो। तो फिर वही वाली बात हो जाएगी, my life my rules, my choice my rules, my my marriage my Abdul, इस टाइप की कंडीशन रखे जाएंगे। तो ऐसी आपकी बच्चियाँ सूटकेस में कभी सीरिया में मिलती रहेंगी। तो ऐसी घटनाओं से बचने के लिए अपने घर को सशक्त करें, अपने संस्कारों से जोड़े रखें ताकि ऐसी घटनाएं कभी मत हो। और अपनी संस्कृति अपने बच्चों को अवश्य बताएं ताकि वो किसी अब्दुल के बहकावे में ना आए। आपके राम को कोई गलत बोले तो उसको तुरंत फट से जवाब देने के लिए आपके पास ऐसे आपके संस्कार, आपकी संस्कृति आपको पता होना चाहिए, अपने ग्रंथों का कंठस्थ याद होना चाहिए। कंठस्थ नहीं तो कम से कम इतना तो याद होना चाहिए कि आप किसी को डिबेट में उसको उसके मुंह पे तमाचा या आंसर मार सको, इतना तो आप कर ही सकते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें आपके परिवार को कटने से और किसी के अब्दुल के द्वारा फ्रिज में रखने से, सूटकेस में भरने से बचाएगी आपको। और और ये सब जो दोगलापन में बोलते हैं ना राजनीतिकरण, राजनीति और हम आपसे फोकट में राजनीति नहीं चल रही, लेकिन हमारा शुरू से एक आदत है, जो हमारा डीएनए है ना, ये करप्ट होता चले गया है। हर चीज़ों को हम लोग राजनीतिकरण से जोड़कर अपना पल्ला झाड़ना चाहते हैं। अरे राजनीति हम और आपसे मिलकर बनी है, राजनीति खुद में राजनीति नहीं है, ये समाज से ही राजनीति चल रही है ना। तो हम ऐसा क्या किया जो राजनीति इतनी गंदी हो गई है, ये सोचने का विषय है।
और जब तक आप अहिंसा के मार्ग से मोमबत्ती लेकर जब तक श्रद्धांजलि देते रहेंगे ना, तब तक ऐसी घटनाएं होती रहेगी। आँख के बदले जब तक आंखें नहीं ली जाएगी ना, तब तक कोई सुधरेगा नहीं। और वो कोई चोदू जो बोलता है ना, आँख के बदले आँख लेगा तो सारी दुनिया अंधी हो जाएगी, वो चूतिया को पकड़ के पहले दो थप्पड़ मारो। कोई क्राइम क्राइम करने से पहले सबसे पहले सोचेगा कि मेरे साथ भी यही घटना होगी तो वो करेगा नहीं। और ये जो दोगलापन वाला, जो चूतियापन वाला, आंख के बदले आंख लेंगे सारी दुनिया अंधी हो जाएगी, तो उसको वहीं पकड़ के मार दो। ऐसा चूतिया वाला बात मत करना बोलना। सारी दुनिया गुनाह कर रही है, तो सारी दुनिया गलत कार्य कर रही है क्या? तो ये चूतियापन वाला बात नहीं करना। आंख के बदले आंख लिया जाएगा तब तक इंसाफ नहीं मिलेगा। और सड़क में मोमबत्ती जला के कैंडल मार के सब एक्टिंग वो चूतिया लोग करते हैं, जो अहिंसा को जो अपना परमो धर्म वाला एक्टिंग चोतते हैं ना, उन्हीं लोग करते हैं। तो ये मोमबत्ती से अगर जिसको अधिकार चाहिए वो ले सकता है अधिकार, अपनी बेटी को कटने भी दे सकता है, जो अपने आप को वेल एजुकेटेड वेल वो करता है। जब जंगल का नियम रहता है ना, शेर के सामने कोई लॉ नहीं चलता है। लॉ उनके लिए जो मानव है, दानव के लिए कोई लॉ नहीं है। दानव के लिए सिर्फ मार की भाषा समझते हैं, मानव के लिए कानून है, पढ़े लिखे लोग के लिए कानून है। आप जाके शेर के सामने बोलोगे वो तो वो तो खूंखार जानवर है, अपराधी भी वैसे ही है। आप उसके सामने जाके लॉ की बात करोगे तो लॉ को अपने गांड में डाल दो बोल देगा वो। अगर मैं आपको पुस्तक देता हूं, आप पढ़े लिखे नहीं हो तो क्या झांट पढ़ोगे आप? ज्ञान तभी है जब आप पढ़ना जानते हो। वो गुनेगार है, वो कानूनी प्रक्रिया को जानता है, बोले क्या ही होगा घट, मेरे को दो दो साल के लिए अंदर डालेंगे, फिर मैं बेल लेके बाहर फिर अपनी माँ चोद दूंगा। तो ये घटनाओं को रोकना पड़ेगा। जब तक ऐसे कानून, कड़े कानून नहीं आएंगे ना, जो जो समान अधिकार वाला चोदना पाते हैं ना, वैसे लोगों को दो थप्पड़ मानो, मानव अधिकार की माँ चोद दो। अगर कोई इंसान मर्डर से मर गया है, उसका मानव अधिकार कहाँ गया? वो तो उसकी तो माँ चोद गई मानव अधिकार की, लेकिन जो अपराधी है उसका मानव अधिकार है। वाह, चौसठ मुट्ठों की सलामी बनती है ऐसे मानव अधिकार वालों को। वो आदमी मर गया है, उसके मर्डर को, मर्डरर को सजा मिलना चाहिए, तो उसका अधिकार है। मादर चोद अगला आदमी का तो वो तो मर गया, मादर चोद उसका अधिकार छोड़ दो, वो तो मर ही गया। तो ये सब सोचने का विषय विषय है। इतना भी संविधान में खो मत जाओ कि आपके लिए संविधान, अरे संविधान से लड़ेंगे, संविधानिक प्रक्रिया से लड़ेंगे। पच्चीस साल तक लड़ते रह जाओगे, फिर उसके बाद न्याय का क्या गांड में डालोगे आप? हाँ, जीना है तो खुददारी से जियो, चूतियापे से मत जियो। शेर के जैसे चार दिन की जिंदगी जियो, कुत्ते जैसे दस साल की जिंदगी से अच्छा है कि शेर की चार दिन की जिंदगी जी सको आप, खुददारी से जी सको, तुम्हारे ऊपर कोई आंख उठा के ना देखे, तुम्हारे परिवार के ऊपर आंख उठा के ना देखे। कानून प्रक्रिया से इंसाफ लेंगे। <laughs> जिसके खून में पानी होता है ना, वो कानूनी प्रक्रिया की बात करता है ज़्यादा। ठीक है, छोटे मोटे केसों में अगर कानूनी प्रक्रिया है तो ठीक है। क्राइम तब है कि एक्सीडेंटल किसी का कत्ल हो गया तो उसके लिए कानून की व्यवस्था से अपन उसको सुलझा सकते हैं। ऐसा है कि जो आपसे कभी एक्सीडेंट हो गया, किसी मतलब अचानक से हो गया वो चीज़ें, आपका इंटेंशन नहीं था, तो वो उसके उसको सजा दे सकते हैं। जो इंटेंशन इंटेंशन ही उसका मर्डर करना था तो उसके लिए तो स्पष्ट था ना।
उसके लिए स्पष्ट था मैं इसको मारने आ रहा हूँ, तो उसको मारने के लिए अपन काहे के लिए इतने दुविधा में फंस रहे हैं? कानूनी प्रक्रिया, इतना पेपर वेस्ट करेंगे, इतना इतना समय नहीं है किसी के पास। तड़ फड़ तड़, फट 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 करो, सबका हिसाब करोगे तब तक इंसाफ मिलते रहेगा, नहीं तो कभी केरला स्टोरी में आप हिंदुत्व जगाते रहेंगे, कभी कश्मीर फाइल में हिंदुत्व जगाते रहेंगे और हल्ला गुल्ला करते रहेंगे और चूतिया टाइप का अपने आप को हिंदू बनाएंगे, अब हिंदू जाग गया, ये ये सब चोदना पादना करते रहेंगे। सबसे पहले अपने घर में अपने बच्चों को संस्कार दीजिए। सबसे पहले ये बताइए कि आप अपने अच्छे बुरे की परख खुद करिए। ये चीज़ नहीं सिखाएंगे, अपनी संस्कृति से विमुख करते रहेंगे तो ऐसे चुतियाप तो होते रहेंगे। अब देखते हैं आगे किसका कितना हिंदुत्व जागता है और कितना हिंदुत्व नहीं जागता है। अगर कोई ऐसी नई मूवी आती है फिर हिंदुत्व जागता है तो एक अच्छी बात है, क्योंकि हिंदुओं को सोने की आदत है, वो चाहते हैं कि हर तीसरा आदमी मेरे लिए आके लड़े और फिर हल्ला चोदेंगे कि ये आदमी स्वार्थ। अरविंद केजरीवाल को नेता कौन बनाया? तुम ही बनाए, बनाए ना। और दूसरा आदमी के वो अनशन में था, तीसरा आदमी अनशन को आके ज्वाइन किया, वो तीसरा आदमी गांड मार के चल दिया। तो ऐसा ही होता है, जब तक तुम्हारे बातों को, तुम्हारे वचनों को और तीसरे आदमी बोलेगा तब तक तुम्हारी गांड मरती रहेगी। याद रखना, अगर आप मेरी बात से अगर सही जगह तक पहुंचे हो तो आप रिलेट करते हो कि यही घटनाओं के कारण ये सब घटनाएं होती है, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब अवश्य करना, ताकि ऐसे चुतियाप जो लोग ज्ञान बांटते हैं ना, उनके तक ये वीडियो पहुंच पाए और उनके ऊपर कड़ा तमाचा हो। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार। जय भारत, जय हिंद, जय श्री राम।